पद से हटाए जाने के बाद akash anand का बयान सामने आया है। सोशल मीडिया अकाउंट पर akash anand ने पोस्ट किया है, मायावती बहुजन समाज की आदर्श हैं, ये कहना है akash anand का। मायावती हमारी सर्वमान्य नेता हैं, मायावती का आदेश सिर माथे पर, ये कहना है akash anand का। अपने समाज के लिए अंतिम सांस तक लड़ूंगा, ये सोशल मीडिया पर पोस्ट किया है akash anand ने, जो कि भतीजे हैं मायावती के, और उन पर बड़ी कार्रवाई मायावती ने की है और बड़ा एक्शन लेते हुए सभी जिम्मेदारियों को वापस ले लिया गया akash anand से। नेशनल कोऑर्डिनेटर के पद पर भी थे, वो भी जिम्मेदारी वापस ली गई, साथ ही उत्तराधिकारी की जिम्मेदारी भी वापस ले ली गई akash anand से। अलाउद्दीन इस पर ज्यादा जानकारी के लिए हमारे साथ जुड़े हुए हैं। अलाउद्दीन, akash anand अब कहीं ना कहीं ये कह रहे हैं कि सर्वमान्य नेता हमारी मायावती जी हैं, बहन मायावती हैं, जो कि उनकी बुआ लगती हैं, और बड़ा एक्शन भी वो ले चुकी हैं उन पर, लेकिन उसके बाद क्या मायने हैं akash anand के इस बयान के?
देखिए, मंगलवार देर रात जब उनसे तमाम जिम्मेदारियां वापस ली गई थी तो ये बात सच है कि राजनीतिक हलकों में लोग अचानक से अचंभित हो गए इस फैसले के बाद, क्योंकि आमतौर से जहां तक देखा जाए तो अपने भाई आनंद कुमार के लिए और akash anand के लिए वो हमेशा पॉजिटिव रही और बड़ी जिम्मेदारियां भी देती रही। तो ऐसे में मंगलवार को तमाम मायने निकाले गए, कल दिन भर तमाम राजनीतिक दलों ने तमाम मायने निकाले, लेकिन ये बात सच है कि राजनीतिक हलकों में इस बात की चर्चा खूब जमकर रही कि आखिर मायावती ने ऐसी कार्रवाई क्यों करी और जबकि akash anand को लगातार वो आगे बढ़ा रही थी। लेकिन आज जिस तरह से akash anand ने अपना ट्वीट किया है और ये बात समझाने की, अपने कार्यकर्ताओं, अपने समर्थकों को समझाने की कोशिश की है कि मायावती जी का जो निर्देश है वो पार्टी की मुखिया है, उनको उनके सराखों पर। लेकिन ये बात भी उतनी ही सच है कि akash anand को नई उम्र के, खासतौर से उनकी पार्टी के कार्यकर्ता और तमाम लोग इस बातों को लेकर के पसंद करने लगे थे। तो ऐसे में जिस तरह से लगातार सोशल मीडिया पे, अखबारों पे और तमाम जगहों पर इस बात की चर्चा होने लगी थी कि akash anand के साथ कुछ लोग सिंपैथी भी शो करने लगे थे, तो ऐसे में ये बात ज्यादा बेहतर साबित होने की दिशा में जा रही थी कि क्या akash anand और बसपा की मुखिया के बीच में कोई दुराव, कोई ऐसा बात आ गई है। तो शायद इस तमाम चीजों को क्लियरिफाई करने के लिए akash anand ने ट्वीट जरूर किया है, लेकिन ये बात भी उतनी सच है कि जिस तरह से फैसले लिए हैं मायावती जी ने, उसके बाद तमाम लोग ये कहने लगे कि akash anand पर इस तरह की कार्रवाई के लिए पहले थोड़ा सा चुनाव के बाद का समय ज्यादा बेहतर होता, लेकिन फिलहाल कार्रवाई क्योंकि उन पर की गई है, akash anand ने एक समर्पित कार्यकर्ता की तरह अपने भाव प्रकट किए हैं, लेकिन ये बात सच है कि कुछ कुछ चल जरूर रहा है जो बहुत ज्यादा अच्छा नहीं है। अब देखने वाली बात होगी कि akash anand को अपनी तमाम पोस्ट जो जिम्मेदारियां हैं वो कब रिस्टोर उनको करी जाएंगी।
ठीक है, बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए आपका अलाउद्दीन।
बीते साल bsp सुप्रीमो मायावती ने अपने भतीजे akash anand को नेशनल कोऑर्डिनेटर और अपना उत्तराधिकारी घोषित किया था, लेकिन मंगलवार देर रात मायावती ने इन दोनों महत्वपूर्ण जिम्मेदारियों से akash anand को मुक्त कर दिया। अब akash anand जहां थे वहीं आ गए। अब हर कोई मायावती के इस फैसले को अपने अपने चश्मे से देख रहा है। एक रिपोर्ट आपको दिखाते हैं।
नाना मेरे को मत जूता फेंक के मारना भाई, मैं नहीं था सत्ता में, जो लोग थे उन्हें मारने का काम जरूर कर सकते हो आप। थोड़ी चप्पल निकाल लीजिए, एक एक लाठी निकाल लीजिए। भाजपा नहीं, चोरों की पार्टी सत्ता में रही है।
अभी 5 महीने पहले की बात है जब शोर शराबे के साथ,
देखो देखो कौन आया,
गाजे बाजे के साथ
देखो देखो कौन आया,
काशीराम की विरासत के नए उत्तराधिकारी का ऐलान हुआ था। लेकिन 5 महीने बाद ही ऐसा क्या हुआ कि मायावती को अपना फैसला बदलना पड़ गया।
बीते वर्ष बसपा सुप्रीमो मायावती ने अपने भतीजे akash anand को बसपा का नेशनल कोऑर्डिनेटर के साथ अपना उत्तराधिकारी घोषित किया था, लेकिन बीते मंगलवार की देर रात बसपा सुप्रीमो मायावती ने akash anand को अपरिपक्व बताते हुए दोनों जिम्मेदारियों से मुक्त कर दिया, जिसके बाद मायावती के इस फैसले को लेकर अब तरह तरह की चर्चाएं हो रही हैं।
कोई मायावती के इस फैसले को बीजेपी से मिलीभगत का करार दे रहा है,
एक एक लाठी निकाल लीजिए और एक एक जूता निकाल लीजिए।
तो कोई akash anand के तेवर को जिम्मेदार ठहरा रहा है। लेकिन सच क्या है, इस फैसले का कारण क्या रहा, इसे समझते हैं। यूपी में ताबड़तोड़ 10 रैलियां करके akash anand चर्चा में आए थे। उनके अधिकतर भाषण मुस्लिम दलित फैक्टर को ध्यान में रखकर दिए जा रहे थे। लेकिन सीतापुर में अपनी जनसभा के दौरान जब उन्होंने योगी सरकार की तुलना आतंकवाद से कर दी, तभी से कुछ बड़ा घटित होने के कयास लगाए जा रहे थे। उधर मायावती के इस फैसले के बाद सियासी गलियारों में हलचल तेज हो गई है। लोकसभा चुनाव के बीच मायावती का फैसला काफी चौंकाने वाला है। अचानक मायावती ने इतना बड़ा फैसला क्यों किया? इस फैसले के पीछे असली वजह क्या है? क्या akash anand के तेवर ही उनके दुश्मन बन गए?
नाना मेरे को मत जूता फेंक के मारना भाई, मैं नहीं था सत्ता में, जो लोग थे उन्हें मारने का काम जरूर कर सकते हो आप।
क्या किसी दबाव में मायावती ने ये फैसला लिया?
ऐसे कई सवाल खड़े हो गए हैं, लेकिन बहन जी का जो जवाब है उसके मुताबिक akash anand अचानक अपरिपक्व हो गए।
ऐसे युवा व्यक्ति को अगर इतनी बड़ी पार्टी की बागडोर देने का निर्णय मायावती ने किया था तो उसके पीछे उन्होंने हर पहलू पर विचार ज़रूर किया होगा। लेकिन जिस तरह की ये बयानबाजी हुई उसमें कहीं ना कहीं ये तो स्पष्ट है कि इसमें मायावती की सहमति नहीं रही होगी और जैसा कि उन्होंने खुद अपने ट्वीट में कहा कि ये इसे akash anand की अपरिपक्वता मानती हैं।
बहुजन समाज पार्टी अब पुराने जमाने की पार्टी है।
akash anand को जब लॉन्च किया गया, खासकर यूपी में, तो उन्हें काफी अटेंशन मिल रही थी।
ये बहन जी का गवर्नेंस मॉडल है, जो शिक्षा पे, जो रोजगार पे, जो सुरक्षा लॉ एंड ऑर्डर पे और जो सर्व समाज में से गरीब लोगों को
लोग उन्हें सुनने के लिए उनकी सभाओं में आ रहे थे। सभी को लग रहा था कि बसपा अपने असली मूवमेंट को वापस हासिल कर रही है, लेकिन akash anand के कुछ बयानों ने बसपा को काफी डैमेज किया। माना जा रहा है कि akash anand के इन बयानों ने मायावती को नाराज कर दिया। जिस तरह की राजनीति मायावती करती रही हैं और जिस तरह के बयान वो देती आई हैं, उसमें akash anand की ये भाषा शैली मिसफिट हो रही थी।
अब मुंह तोड़ जवाब देने का समय आ गया है।
माना यह भी जा रहा है कि पार्टी के भीतर एक बड़ा धड़ा akash anand के बयानों से नाराज था और जैसे कि पहले भी होता रहा है, पार्टी लाइन में मिसफिट बैठते ही बहन जी ने अपने उत्तराधिकारी पर भी कार्रवाई कर डाली, भले ही akash anand उनके सगे भतीजे क्यों ना हो। Bureau report, news 18।
और वक्त एक छोटे से ब्रेक का, जल्द लौटते हैं।